नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों आज हम लोग bsc final year paper third discrete mathematics विविक्त गणित में chapter number three relation and function संबंध एवं फलन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आए हैं। बच्चों हम जैसे जैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देते जा रहे हैं आप प्रैक्टिस करते जाइएगा, ठीक है। और इसका पीडीएफ आपको ऐप vijaysirclasses में मिलेगा। आपने यदि अभी तक ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो जरूर डाउनलोड कर लीजिए। ये क्यूआर कोड आपको दिया हुआ है प्यारे बच्चों। चलिए आइए आज का क्वेश्चन की शुरुआत करें। देखें सबसे पहला देखिएगा, यदि आर इनवर्स तथा एस इनवर्स क्रमशः संबंध हो, आर तथा एस के प्रतिलोम संबंध हो, तो सिद्ध कीजिए S O R inverse is equal R inverse O S inverse. इसको करके जाना है आपको। यदि आई पूर्णांकों का समुच्चय हो तथा समुच्चय तथा संबंध X R Y is equal X minus Y एक संपूर्णांक हो, तो सिद्ध कीजिए कि आर एक तुल्यता संबंध निरूपित करता है जहां X Y belongs to I. ये तीसरा खास करना है। यदि आई शून्य रहित पूर्णांकों का समुच्चय हो और संबंध आर इस प्रकार परिभाषित है कि एक्स आर वाई यदि X power Y is equal Y power X जबकि X Y belongs to I, तो क्या संबंध आर तुल्यता संबंध है? इसको भी करना है प्यारे बच्चों। यदि आर तथा एस समुच्चय एक्स में तुल्यता संबंध है तो है ना, तुल्यता संबंध हो तो सिद्ध कीजिए कि आर यूनियन नहीं है प्यारे बच्चों, ये इंटरसेक्शन है, ये गलत प्रिंटिंग हुआ है। आर इंटरसेक्शन एस भी एक्स में एक तुल्यता संबंध है, इंटरसेक्शन है, याद रखें। यदि समुच्चय ए में एक तुल्यता संबंध है, है ना, समुच्चय ए में आर एक तुल्यता संबंध है, तो सिद्ध कीजिए कि आर इनवर्स भी एक तुल्यता संबंध होता है। संबंध डिवाइड विभाजन सहित 18 के धन पूर्णांक भाजकों का समुच्चय डी एटीन का हाइसु आरेख, है ना, हैश डायग्राम हाइसु आरेख बनाना है, ठीक है। ये देखिए ऐसा आपको दिया है, इसी ढंग से आपको बनाना है, ये प्रैक्टिस करना है। आपको ये दिया रहेगा ये बनाना है, मैं बना के दे दिया हूं आपको। संबंध डिवाइड विभाजन सहित 30 के धन पूर्णांक के भाजकों का समुच्चय डी थर्टी का हाइसु आरेख, है ना, इसको आपको क्या करना है, बनाना है प्यारे बच्चों, दर्शाया गया है। देखिए तो आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा, क्या दिया रहेगा, संबंध विभाजन सहित 30 के धन पूर्णांक भाजकों का समुच्चय डी थर्टी का हाइसु आरेख बनाइए, ऐसा दिया रहेगा। इसको यदि हम काट दें तो ऐसा दिया रहेगा, ठीक है ना, तो ये बनेगा ऐसा। अब उसको कैसे बनाना है आपको बताया गया है, आप देख लीजिएगा, ठीक है ना, ये ऐसा दे दीजिएगा।
इसको भी वही करना है। सिद्ध कीजिए कि सभी धन पूर्णांकों के समुच्चय एन पर संबंध ए बी को विभाजित करता है। यदि ए एक पूर्णांक सी का अस्तित्व इस प्रकार है कि ए सी इक्वल बी तो ए डिवाइड्स बी प्रकट किया गया हो तो वह अंशतः क्रम संबंध है। एक पोसेट अधिकतम एक शून्य अवयव और अधिकतम एक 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 अवयव रखता है, ये देखना है। मान लो ए स्क्वायर रिक्त समुच्चय तथा पीएस इसका घात समुच्चय है, तो दर्शाइए कि पीएस सबसेट एक लैटिस है। मान लो n is less than equal than एक अंशतः क्रम समुच्चय है, n प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय तथा लेस देन इक्वल देन प्राकृतिक संख्याओं के मध्य छोटा या बराबर है का संबंध है, तो दर्शाइए कि n is less than equal than एक लैटिस है। मान लो L is less than equal than एक लैटिस है तथा मान लो डिवाइड है ना, ये देखिए हम लोग जानते हैं है ना सम्मिलन और क्या कहते हैं इसको, एक को सम्मिलन और एक को संधि, ठीक है, मीट और ज्वाइन, इस नाम से हम लोग जानते हैं, मीट और ज्वाइन के नाम से। एल के क्रमशः संधि तथा सम्मिलन संक्रियाओं को है ना निरूपित करते हैं, तब के लिए बी बिलोंग्स टू के लिए है ना, इसको भी करके जाना है। A is less than equal than B implies A है ना, ए ये क्या हो जाएगा ज्वाइन बी इज नहीं sorry A meet B, A meet B is equal A, और यहां पर A join B is equal B. इसको भी करना है प्यारे बच्चों। L is less than equal than एक जालक है तथा A B C D belongs to L, तब निम्नलिखित निहिताएं लागू होती है। A is less than equal than B implies C is less than equal than D implies A join C is less than equal than B join D. A meet C is equal implies है ना, देख लीजिएगा यहाँ लेस देन इक्वल देन जो भी होगा, गलत यहाँ पर प्रिंटिंग हुआ है, ठीक है, बुक में देखेंगे पता चलेगा। दर्शाई कि एक जालक द्वैत जालक होता है। यदि एन प्लस वन एक अधिक या अधिक कपोत वस्तुएं एन कपोत कोष्ठ में रखा जाता है तो कम से कम एक कपोत कोष्ठ या दो कपोतों को शामिल करता है। इसको भी तैयार कीजिएगा। दर्शाई कि तेरह व्यक्तियों में कम से कम दो व्यक्ति ऐसे हैं जिनका जन्म एक ही महीने में होना चाहिए। ये कपोत सिद्धांत से आपको बनाना है। दर्शाई कि थाउजेंड व्यक्तियों में कम से कम चौरासी है ना दो व्यक्ति ऐसे हैं जिनका जन्म एक ही महीने में हुआ था। ये भी है ना कम से कम चौरासी में क्या बोल रहे हैं, दो व्यक्ति ऐसा है जिनका जन्म एक ही दिन। देख लीजिएगा प्यारे बच्चों क्वेश्चन, एक कक्षा में न्यूनतम संख्या में कितने विद्यार्थियों की आवश्यकता है निश्चित करने के लिए कम से कम पांच एक ही ग्रेड प्राप्त करेंगे यदि चार संभावित ग्रेड ए बी सी डी है। सिद्ध कीजिए कि दस हजार व्यक्तियों में से कम से कम एक व्यक्ति ऐसे हैं जिन्होंने ठीक एक ही समय में एक घंटा मिनट सेकंड में जन्म लिया हो। ये सब आपको देख करके क्या करना है, जाना है, ठीक है। तो प्रैक्टिस कीजिएगा प्यारे बच्चों, ठीक है। मैंने क्वेश्चन दे दिया है, आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक। इसका पीडीएफ vijaysirclasses में अपलोड हो जाएगा, देख लीजिएगा, ठीक। धन्यवाद बच्चों, नमस्कार।